नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel साहित्य सृजन में। मैं रजनी तिवारी आज आप सभी के लिए स्त्री लेखिकाओं की एक ऐसी श्रृंखला लेकर आई हूँ जिसमें हमें हिंदी जगत की कुछ प्रसिद्ध लेखिकाओं के बारे में जानने को मिलेगा। यह वीडियो NTA NET की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए विशेष तौर पर उपयोगी होने वाला है। लेखिकाएँ समाज में स्त्री के लिए स्वीकृत भूमिकाओं पर लिखकर अपने लिए स्पेस निर्मित करने की कोशिश करती हैं, पर पुरुष जब उन्हीं विषयों पर लिखता है तो उससे स्त्री के लिए स्पेस निर्मित नहीं होता, बल्कि स्पेस छिनता है। स्त्री का लिखना अनुभवजन्य होता है। स्त्री लेखन आत्मीय भाव से भरा होता है। अतः सुधा सिंह के अनुसार यदि स्त्री को कोई शैली हो सकती है तो वह आत्मीय शैली है, परंतु स्त्री लेखिकाओं को यह सचेतन प्रयास करने की आवश्यकता है कि आत्मकथाओं के वर्णनात्मक पहलुओं, जिस पर हमेशा मध्यम वर्गीय सवर्ण स्त्री के जीवन के झूठे छल प्रपंचों से भरे होने का आरोप लगाया जाता रहा है, से परे जाकर स्त्री प्रश्नों पर ठोस सैद्धांतिक बहसों को केंद्र में लाकर साहित्य में स्त्री विमर्श की परंपरा की शुरुआत की जाए। अब तक यह प्रयास हमें कुछ महिला लेखिकाओं जैसे मैत्रेयी पुष्पा, सुधा अरोड़ा, चित्रा मुद्गल, अनामिका, कात्यायनी, प्रभा खेतान, सुधा सिंह की रचनाओं में देखने को मिलता है। उनकी कहानियों में स्त्री प्रश्न, बदलते समय में स्त्रियों की भूमिकाएँ, उनकी आर्थिक व राजनीतिक स्वतंत्रता इत्यादि तमाम बातें एक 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 अकादमिक समझ के साथ हमें चित्रित होती दिखाई देती हैं। तो इस वीडियो श्रृंखला के माध्यम से हम इन्हीं प्रमुख महिला लेखिकाओं के विषय में चर्चा परिचर्चा करेंगे। तो आज हमारी लेखिका हैं मैत्रेयी पुष्पा जी, जिनके नाम से हम सभी पूर्व से ही परिचित होंगे, ऐसी मैं आशा करती हूँ। मैत्रेयी पुष्पा जी अभी हिंदी अकादमी दिल्ली के उपाध्यक्ष पद पर भी सुशोभित हैं। इनका जीवन परिचय। मैत्रेयी पुष्पा जी का जन्म अलीगढ़, उत्तर प्रदेश के एक गांव सिकुरा में 13 नवंबर 1944 को हुआ। उनके जीवन का शुरुआती दौर बुंदेलखंड में बीता। अब लंबे अरसे से वह दिल्ली में रह रही हैं।
कार्यक्षेत्र की अगर हम बात करें तो हिंदी साहित्य जगत में सक्रिय इनका योगदान रहा है। स्त्री विमर्श से जुड़े साहित्य के सृजन में इनका योगदान अतुलनीय है। यह हिंदी अकादमी दिल्ली के उपाध्यक्ष पद पर नियुक्त हैं। इनकी अगर हम महत्वपूर्ण कृतियों की बात करें तो स्मृति के दंश, स्मृति दंश उपन्यास 1990 में आया था, बेतवा बहती रही उपन्यास उन्नीस सौ तिरानवे, इदन्नम उपन्यास जो बहुत ही बेहतरीन है उन्नीस सौ चौरानवे में, चाक उपन्यास उन्नीस सौ सत्तावन में, अल्मा कबूतरी, गुनाह बेगुनाह। मित्रों, हमने यहाँ केवल उनके कुछ अति महत्वपूर्ण कृतियों का ही उल्लेख किया है, वैसे इनका रचना संसार जो है वो काफ़ी समृद्ध है। कहानी संग्रह की अगर हम बात करें तो चिन्हार, त्रियाहट, सिस्टर, अब फूल नहीं खिलते, तुम किसकी हो बिन्नी, यह इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। आगे हम आत्मकथा की बात करें तो इनकी आत्मकथा दो भागों में प्रकाशित है। कस्तूरी कुंडल बसे पहला भाग, गुड़िया भीतर गुड़िया दूसरा भाग। यात्रा संस्मरण, इनके प्रमुख यात्रा संस्मरण है अगन पाखी और इनका लेख संग्रह है खुली खिड़कियाँ। इनकी रचनाओं में हमें स्त्री प्रश्न, बदलते समय में स्त्री की भूमिकाएँ, उनकी आर्थिक व राजनीतिक स्वतंत्रता इत्यादि तमाम बातें एक अकादमिक समझ के साथ चित्रित होती हैं। अक्सर अपने लेखन और बयानों से विवादों, बात बेबात में घिर जाने वाली देश की चर्चित हिंदी लेखिका मैत्रेयी पुष्पा अपने निर्भीक लेखन और बेबाक बयानी के लिए जानी जाती हैं। बात चाहे स्त्री विमर्श की हो या फिर स्वयं के वैवाहिक जीवन की, वह अपने विचार प्रत्येक मंच पर, प्रत्येक विषय पर खुलकर रखती हैं। मैत्रेयी पुष्पा के लेखन में ब्रज और बुंदेल दोनों संस्कृतियों की झलक दिखाई देती है। उनको रांगेय राघव और फणीश्वर नाथ रेणु की श्रेणी की रचनाकार माना जाता है। मैत्रेयी पुष्पा जो हैं, उनका ये मानना है कि कही गई बात को व्यवहार में लाना बहुत कठिन है। कथनी और करनी में वही अंतर है जो कलम की धार और तलवार की धार में है। विजन उपन्यास, उनका एक उपन्यास है विजन, उसमें एक स्थान पर मैत्रेयी स्त्री को स्त्री के शोषण का कारण मानती हैं। अगर एक स्त्री दूसरी स्त्री के साथ हो रहे अत्याचार के विरुद्ध खड़ी हो उठे तो पुरुष वर्ग का स्त्री के प्रति शोषण समाज में बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। लेकिन स्त्री ऐसा नहीं करती। अपने निजी स्वार्थ या ईर्ष्या की वजह से वह दूसरी स्त्री को या तो स्वयं यातनाएं देती हैं या पुरुष समाज के द्वारा उसे शोषित करवाती हैं। इस प्रक्रिया में वह यह भूल जाती हैं कि वह स्वयं भी एक नारी हैं। इसी तरह एक दूसरी उक्ति में उनकी अल्मा कबूतरी, जो मुझे व्यक्तिगत तौर पर पसंद भी है बहुत उपन्यास, उसमें मैत्रेयी जी कहती हैं कि एक स्त्री के आंसू को एक स्त्री ही पहचान सकती है। दोनों तरीके के भाव परस्पर विरोधी हमें देखने को मिल रहे हैं। एक में वो कहती है कि स्त्री ही स्त्री के शोषण का कारण होती है, दूसरे में वो ये भी कहती हैं कि एक स्त्री के आंसू को एक स्त्री ही पहचान सकती है, उसकी भावनाएं, उसके दुख तकलीफ से वही परिचित हो सकती है। जब राणा अल्मा को छोड़कर कदमबाई के पास आ जाती है और बताती है कि अल्मा दुखी रहती है, तब इतनी दूर बैठी कदमबाई अल्मा के दुख और मर्म को समझने की कोशिश करती है। मर्द किसी औरत के रोने का मतलब नहीं समझ सकते। उनके रहने औरत का रोना कुत्ते की रोटी उठा ले जाने पर रोने जैसा होता है। तभी तो राणा उसे छोड़ आया, वह भी तो मर्द ही है, मेरा बेटा है तो क्या। एक और जब राम सिंह अपनी पुत्री अल्मा को अपने मित्र दुर्जन कबूतर के घर दातार नगर में छोड़ देता है, तभी से अल्मा के बुरे दिन शुरू हो जाते हैं। अपने मित्र राणा को अपनी दुर्दशा की कहानी पत्र के माध्यम से वह व्यक्त करती है। वह बताती है कि किस तरह उसके बप्पा के मित्र यानी उसके पिताजी के मित्र दुर्जन सिंह ने उसे धोखा दिया। अल्मा तू गिरवी धरी है, समझे रहना भला। इस तरह वह गिरवी रख दी जाती है। मैत्रेयी जी ने बड़ी बेबाकी से सब कुछ बयां किया है। उन्होंने ये भी अपने व्यक्तिगत जीवन को भी उघाड़ा।